सश्वी काल जी सार यानू गुड इविनिंग एवरिबान स्वागत तो अड़ा सब्दा राइट ओन दे उपर आज आप डिस्कुस करांगे कॉनिक सेक्षन कॉनिक सेक्षन दा केड़ा हिसा आज आप डिस्कुस करां जा रहे हैं अपना जो चेप्टर नंबर 12 है अज अच्छे तरिके नाल कवर कर देयां स्टार्ट कर देयां अपनी को ली एक चीज जो है वो कवर हो चुकी है जिदा नाम है सरकल अज आपने चेप्टर नंबर 13 दा जो की सेकिंड पार्ट ए पैरा बोला उसनों स्टार्ट करांगे करांगे कि कोई भी डाउट तो हाड़ा ना रहे जेडे भी साथ ही मैस्टर केड़ा दी त्यारी का रहे होना सब्दा स्वागत हैं ते कुछ कारण करके अपना नेटवर्क इशु बहुत ज्यादा आ रहे हैं जेडे कारके कुछ का देन होड आपानों मताब सेटिंग करन जरनगे ते रीजन भी हैंड डेकोर्ड क्लास इसका अपना लाइफ क्लास कितिने किते प्रॉब्लम देवेज मतलब एरर आरहां और नेटवर्क करके ता अब रिकोर्ड क्लास इस लगारे हैं ते स्टिल जेडे भी साथ ही नमें जोड़ देने और ना सबनों रिक्वेस्ट है कि तुसे टेलेग्राम ग्रुप नों जुरूर जोइन कर लूँ ठीके जी तचरो स्टार्ट कर देया आज ये टोपिक नों विना टाइम वेस्ट किते जिदा नाम है पैराबोला ता पैराबोला दे जाओ हुं दिया ने जो आपने सिखनिया भी ने ते जिकर वाय जांस आपानू इन दे फ्यूचर कोई कोई कोशिन आ जान दे ता आपा उसनों अच्छे तरिके नाला टेंप्ट कर सके ठीके क्योंकि जमेट्री दे वेच्छों कॉनिक सेक्षिन दे विच्छों अच्छे का खास है तो हाड़ी जेड़े कोशिन नहीं और कवर हुंदे ने एदे विच कोई भी डाउट नहीं हैगा उन जेकर आपा पैराबोला दे गाल कर दिया तो बिल्कूल स्टार्टिंग दे विच मैं तहानू दसिया सी कि जित्थे तो हाड़ी इसेंट्रिसेटी इसेंट्रिसे कि तो से जाके एक वारी पराणिया ग्लासी जुरूर देख लिए हो तहान जी तो फोर एक्जांपल ये मेरे कोल एकस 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 एक ठीक है ओन ओब्यस है कि मेरे को ले की होएगा कोई ना कोई एक लाइन है जीरे बेसेज दे उपर अपने को ले एक्कोल डिस्टेंस बान र लाइन तो ते पॉंट तो डिस्टेंस बीलकुल सें जिन्ना उस दा लाइन तो डिस्टेंस आए उनना हिला इस दाुट दू डिस्टेंस है दिस्टेंस बिलकुल सेंह तरह हेजागा टेक defense हो होगी कैने मतलब जेकर एक Kinरा पौइंट मूब करimizi निया क्वाइए इथिस डा तो ते point तो distance बिल्कुल same होन वाला है तो हट जगात इस जड़ी रेशो है और same रहेगी तो एड इस तरिक के नाल जो दो हो पूरा path cover कर लेंदा है जो जित्ते दा को path cover कर सकते है और सारा दा सारा जो प्रोपरी के लोकस बांदा है उसनों आपा की बोल दिया पैरा बोला बोल होन कोशनरा इस हुंदा फोकुस देटर्फिस दाता पता लाग जे सानूं की हुंदा हुं थोड़ा जा अग्गे भी दुसों की करिए अपनी कोले अगर एही एकस एकसे जाय ते वाई एकसे जाय चार तरह आन्दे पैराबोला जब दो पहला जड़ा पैरा बोला ओ देवा बिल्कुल ही और ईजन नाल टाच्च होके इस तरिके नाल मुफ कर दाया, इस इस इक्वेशन की हुन दिया, y² is equal to 4ax, इस इक्वेशन नो याद की में रखने है, इस नो याद रखना है, तिक्का बहुँ जाता है, तुसी आप सोचके देखो इते, यदियां, दो वैल्यूज ने, x दी एक वैल्यू है, ठीक है, y दो वैल्यूज ने, x दी एक वैल्यूज ने, तुसी समझ के देखो, कि जिकर मैं इस पॉइंट दी गलका रहे हैं ता इते, शायद मेरा पॉइंट हो सगदा है, 2,4, और बिल्कुल एदे सामने मेरा पॉइंट होएगा, 2 and minus 4, क्योंकि एधे मेरकोल, x दी वैल्यूज दी वैल्यूज ने, एक नेगेटिव एक पोसिटी, ता है एक चिसता क्लियर है, कि मेरकोल, y दी दो वैल्यूज ने, x दी, एक वैल्यूज है, so y square is equal to 4ax, the second thing, कि अपने कोले, यह राइट दे विच बानारे है, so that was, y इसनों की किया जाना है, right-handed parabola, this is known as right-handed, ठीक है, right-handed parabola, हुन ए दे विच भी बहुत सारी हैं चिजहां हुन दिया ने, latest rectum कि में find करने, axis कि में find करने ने, एक एक जाम्पल करांगे, फिर तो बात और कोई डवड बचना ही नहीं हैगा, ठीक है, क्लियर है, हुन अस्तों बात जोड़ों आपा जाल दे हैं, मैं एक पैराबोला ता ए हो गया, ठीक है, हुन दूसरा पैराबोला भी दास दोसान केड़ा हुन दे है, जो बिल्कुल सेम है, बट बांदा के दे विच ए बिल्कुल है, राउंड हुन थोड़ा एक रेक्ट कर लियो, ए मिल्कुल की हु इन्हों आपा की बोल दियां, लेफ्ट हैंड पैराबोला और इस दे विच की लागया, माइनस लागया, हुन इन्हों भी याद रखना मिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, ए रे विच भी तुसे देख सक्दियों, मिल्कुल वाई दियां दो वैल्यूस नहीं और एक दी एक वैल्यू है, वैरी राइट, कि अगर तुसे कह रहे हों कि मिल्कुल एक दी वैल्यू माइनस टू है, य दी वैल्यू फोर है, तो तुसे कह सक्दियों कि मिल्कुल एक दी वैल्यू माइनस टू दियां, वाई दी वैल्यू माइनस फोर हो जांदी है, हुन तुसे देख पार एक्स आक्स आए जाएगी अपार बोला दूसरे नोप बोल दिया डाउनवर्ड पैर बोला ठीक है आपनिको ले की है अपवर्ड पैर पैरा बोला ठीक है जिरे विच तो से देख पारियों भिल्कुल राउंड बने गाए थो एदे विच में देख पारियां कि हुन एत्थे म य दी वेल्यू है वह सेम हैं, बट किते लाइस जरे जरे मेरी कर देयां, डाउनवर्ड पैराबोला दे बारे, डाउनवर्ड पैराबोला देखो जी, this is my y-axis and this is my x-axis, डाउनवर्ड पैराबोला कुछ नी है, बस इस दे विच नेगेटिव ओफ x-axis नू कवर कर दे, क्योंकि नेगेटिव ओफ x-axis y-nू कवर कर दे, तो देटिज वाई, minus 4 ay, so this is known as downward parabola, I hope so, कि ये चार जेड़े पैराबोला ने, इननादिया equations अच्छे तरीके नाता हानू, सबनों समझ आगिया होन गिया, क्योंकि एनना दे विच डाउट नहीं रहना चाहिंदा, एक क्लियर होना बहुत जारा जरूरी है, उमीद है, उमीद कर दिया है, सब कुछ प्रोपरली क्लियर है, एथो तक स्टील किसीनों कोई भी डाउट है, तो से कमेंट सेक्षन दे वि आपकी सारे पैराबोलाज नहीं कवर कर आँगे, छिक है, सब ते पहला मैं थे तुसे कह सका दियों कि प्रोपली लेफ्ट हैंड़ गाल कर दिया, लेफ्ट हैंड़ पैराबोलादी, ठीक है जी, हां जी, इस दिर सब ते पहला ता शेप बनाओ, हुन शेप औरेड़ी सब पता है कि left-handed parabola दी शेप की हुं दी है वाई एक्सिस हो गया एक्स एक्सिस है ठीक है और इसे विच ए जड़ा पैराबोला बाने रहे है इस लेफ्ट हेंड़ पैराबोला ठीके चलो और एक अरनTo भाद होली होली होल अपांज की वाद दियां ते साठिया ची जाने डिस्कस कर दी चलो ऑन दी कहां Set Rat आपा फां गाल कारिया एक श सीच केड़ी अचसीच केड़ी एकससदा एक कटेंग बन रहाया है तो लो बैक जाने है तो में देखने हैं केड़ी एकसे授 एकड़ी अग्वी कोर्डिन उसी हिंपने चारान्यो कुन पराबला नि जरा रह रहा है यह एक्स एक्स दिया है वैलिज नो बार-बार कैरी करी जान दा हना तो इथी जड़ी यह वाई एक्सीज ए ओकी होन वाली है जीरो होन वाली है तो एक्स दी क्योशन इत्थी किरेगी दैट इस वाई इस इक्वल टू जीरो सिंपल सॉटर्ड फेर आज जो जी अग्ये सेंटेक्स कुंए एक्वित इस पोइंट जी इसोर साह के सब्सक्रांगे रहा YOU जो सुखता है कि है चैप सब्सक्राइब बारश रहा है आपनी हम आ कि भोकांप बॉर्ठों कर लेंदों तो शीनैटरक्स प्रप्रपालों तो चैण्च कर लेंदी है नहीं प्रॉपर थेक्स 00, जेकर किसे साथी remindで है कि जेकर ढिना पैरा बोला कुछ इसतरिक के नाल बाने रहे है और यहें प्रॉपर्ली कार्व अपनी लहरे है 2-3 पॉविंट देऊपर तैरा मतले मन्क्रे मेही है hear जड़ा वर्टेक्स है और टू थ्री होन वाल है समझ रहे हूं I hope so it properly understand हो गया होएगा कि वर्टेक्स की चीज हूं दिया है चोला हूं अग्गे चाल दिया है अगले पॉइंट नो डिसकूस कर दिया है that is the focus होन कोश्चनराइस हो जाना है कि focus की हूं दै ओ कोश्चन आना ही नहीं चाहिंदा माइन देविच को कि जो तो बिल्कुली starting देविच मैंता हानू दस्या सी कि जड़ा है पराबोला हो बंदा की में है ता याद करो एथेक पॉइंट सीगा ते एथेक लाइन सी जड़ा पॉइ जीरो हुन कोश्चनराइस हो जाना है मैं जीरो क्यों लेया क्योंकि थे वाइदी पॉइंट वेल्यू जो है ओ जीरो होएगी एक्स दे उपर पॉइंट है और ए मिल्कुल मतलब जेनरल में ने एक्स दी कोई भी वेल्यू लेली जो कि आपा फाइंड आउट करांगे वी कि है थीक्ति है मुद्स अही हमेश्याओ लेरा अंदर हुंद्ए फ्यू जेड़ा मिल्कुलNewॉ कि एट इस ए जीरो इसेरो समझ आगया होंकोशिं सानुंच अनुए अफ डिर्येक्स विदस्तों किनभिनी होंदी हां जी एक्वेशनதों ने छेन हमें पता लागी कि जीड़े एक लाइन दित्ती से एक पॉइंट दित्ता से बिल्कू स्टार्टिंग देवेच ताहु जिटी लाइन सी ओनू ही आप डिरेक्टिक्स बोल देयां ताहुन दुसो फिर एदे वेच कित्थी होगी ताहुन मैं तहानु क्या सी भी एन इक्वल डिस्टेंस कवर करदा हुन ए इनकला पॉइंट जिन्हा कें दिस्टैंस एने फॉकॉस तो कवर किता हुन।कि आपने स्टार्टिंग चे पढय यह आई ही ए यह वी पराबोला क्यों boosting हैं फोकस आ डिरेक्ट इस्टैंस दे विच जा है पॉइंट पाथ कवर कर देतां ताहून मतलब बिलकुल सेम समझ आ गया सारे अनू, स्टेल के ते कोई डाउट है गया, अगर है गया तब फिर कोमेंट सेक्शन दे विछ वाटापर लिख दी हो, और एक्वेशन की होगी फिर दी, एक्वेशन की होन वाली है, that is x is equal to minus a, क्योंकि ते आनल देखो, y ताज ये थे है यही नी, y दी वैली देखे कोई कवरी नी हो दी, सिर्फ x is equal to minus a है गया, ठीक है, next will be length of the, length of latest rectum, होन एक ही आ गया, latest rectum की होन दा है, latest rectum अपने कोले होन दा है, जो की अपने focus दे विच्चो पास कर दा है, उसनों अपा की बोल दिया, latest rectum बोल दिया, the length of the equation, जो की अपने विच्चो पास कर दी है, फोकस दे विच्चो ठीक है, ता हुन देखो, length दा, एरे विच्च दा उसे confused होना ही नी, length of the latest rectum दे विच्च बिलकुल वी, क्योंकि है, हर जगा दे उपर सेम रहन वाली है, that is 4a, तुसी जो दो पारा बोला दी, equation लिखी सी, की लिखी सी, तुसी लिखी सी, तुसी लि लेटेस रेक्टम हुंदा की है, तो जेडा ही है, फोकस है, और इस फोकस दे विच्चो पास कर दी होई ये लाइन है, इसनो अपा की बोल दियां, लेटेस रेक्टम बोल दियां, this line is known as latest rectum, ता हुन मैं तो हाटी तो अगला कोशिन पुच्छन जा रही है, कि दुसो मैंनु फिर equation of latest rectum की होईगी, what is the equation of latest rectum, हुन तो से कोऊंगे मैं, एक मिनिट, बैक जाई हो, अच्छा ठीक है, हुन एदे विच मैंनु पता लग रहे है कि एता फिर x दे विचो पास होन वाली कलाई है, x दे विचो पास होन वाली कलाई है, कि एडे point दे, a point दे, मतलब ए at vertex, tangent की हुन दी है, जो एक point दे उपर touch करके जान दी है, okay, tangent at vertex के डी बान रिया, तो हड़ी इस पैरा बोला दे विच, ठीक है, मैं हम vertex ता आवल है, इस point दो touch कर दी होई तो फिर आ ही जा रही है, जड़ी तो हड़ी सामने है, हान जी, बिलकुल, मतलब y axis एहो जी लाइन है जेड़ी अपने को टेंजेंट देनाल vertex बना रही है, ठीक है, अगर tangent देनाल vertex बनान वली लाइन एह है, ता इधी equation की होगी, ता इधी equation होन वली है, axis equals to 0, I hope, इस सारियां चुझां clear ने, किते भी doubt है, ता फड़ फड़ पुछलो, क्योंकि जेकर first वाला पैराबोला clear हो गय एधे मिलकुल किया जुगा, axis equals to 2, समझ आ गया, clear है, easy है, चलो, एह हो गया तो हड़ा, right-handed parabola, होन right-handed parabola जिकर तहानू पता लग गया, ता मिनू एमें लग दे कि एक एग्जांपल एदे नाल दी कर लेनी चेंदी है, तांकि कोई भी mind दे विच डाउट रहेना, चीक है च चलो, करिए फिर एक एग्जांपल एदे नाल दी, फिर आपा बाकी सारे parabolas नों डिस्कूस करांगे, ताकि जादा अच्छे तरिके नाल समझ आ सके, हुन मैं तो हानू एग्जांपल दे रहे हैं, that is y2 minus 8y minus x plus 19 is equals to 0, हुन ए तो हाड़िकल प्रोपरी की एक्वेशन है, एन चारा x कला ही है, ताहिनों आपा उदर ले जाने है, that is y2 minus 8y which is equals to x plus 19, ठीक है, थोड़ा यहनों परफेक्ट स्केर बनाना जरूरी है, क्योंकि कदे भी कोश्चन है, वे नहीं सौल हूंदा हूंदा, परफेक्ट स्केर बनाना जरूरी है, क्योंकि आपने कोल एक्वेशन की हूं दिया, that is y2 is equals to 4ax, ठीक है, ताह परफेक्ट स्केर बनाना जरूरी हाफ दा स्केर एड़ करदांगे, हाफ दा स्केर माइनस करदांगे, मतलब 4 दा स्केर 16 एड़ भी हो गया, माइनस भी हो गया, और इस इकल तू देस, एनना तिनना नों मिला के ताह मेरे कोल बन गया, परफेक्ट स्केर, that is y-4 दा होल स्केर, और 16 एदर आगया था, means to say, शायद मेरे कोले की बन गया, ओके 19 प्लस दा सी, ताह 19 एदर आके माइनस दा हो जुगा, माइब, हाँ जी, माइनस 19 प्लस 6 और 16 किता था मेरे कोल आगया, x-3 और y-4 दा होल स्केर, हून तू से सोचोंग आ की होल गया, आपाता सिंपल बढ़ना सी, हून एनु आपा लिख लेने है, capital y-2, that is equal to 4, a, capital x, एदा मतलब, जेडा capital y है, y-4 दे इकोल है, और जेडा capital x है, और x-3 दे इकोल है, हून एदा मतलब पते की होल गया, एदा मतलब यह होल गया, कि जेडा है तो हाड़ा, left-handed, right parabola बन रहा है, एदा वर्टेक्स 4 दे 3 है, मतलब, 3 दे 4 पॉइंट दे उपर है, तो हाड़ा, वर्टेक्स ले रहा है, और इस तो बाद है, पैराबोला बन रहा है, ठीक है, हून अपा सार यहां चिज्जां, फाइंड उट करने है, की की फाइंड करने है, सब तो पहला यह है, और की है, y-4, नाला पर डाइग्राम भी बना देने है, y-axis है, ax-axis है, तांके तो हानू, कोई भी डाउट ना रहे, डाइग्राम सिर्फ तां बनाई जा रही है, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, और एथे किते कोई ना कोई पॉइंट है, इस वर्टेक्स दी उपर तो हड़ा की ब पान रहे है, ठीके जी, क्लियर है, हुन ए जेड़ा पॉइंट है, that is 3, 4, पॉइंट, हुन ए रे वेच, आए थोड तो हानू, एक चीज़ता पता लगी, कि जेड़ा मेरा वर्टेक्स है, और वर्टेक्स की है, जी, और वर्टेक्स मेरा है, 3, 4, am I right, क्लियर होगे सारे हानू, पता लगया है, मेरा वर्टेक्स 3 and 4 है, हुन आपा गल कर लाने है, एक्सिस दी, तो दोस्तो जी, फिर एक्सिस की निया हुन गिया, आप एथे लग तो लिख लाने है, एक्सिस की होएगी, y is equals to 0, हाना, एक्सिस मतलब y जिनना कवर का रही है, तो y किनना कवर का रह हा रही है, तो जड़ी मेरी एक्सिस है, और कि य है, y is equals to 4, ठीक है जी, clear है, एक्सिस मेरी कोल केटी कवर हो रही है, y is equals to 4, उस तो बाद आजो, next one, focus, focus केंदे सी, a0 जेडा तो हटा पॉइंट है, that will be focus, हून कोश्चन है, राइस हुन है, मैम, a value किननी हून वाली है, तो आ विचारा, 1 दे ही, equal है, क्योंकि 4 एदी वैल्यू की दे, equal आजान दिया, 1 दे, equal आजान दिया, comparison करके देखिए, तो एदी वैल्यू की दे, equal आजान दिया, 1 by 4 दे, equal आजान दिया, ठीक है, तो हुन जे रापा, find करना सी, और किसी का focus, तो पॉइंट मेरी कोल focus दा किनना आ directrix, हुन एरे विच मेंनू इनना दा पता लगे है कि एदी value 1 by 4 है, क्योंकि मेरी directrix बिल्कुल मेरी focus दे, उल्टा होएगी, तो equation of directrix मेरी की होन वाली है, that will be x is equals to minus 1 by 4, थोड़ा बोथ इन भी वैल्यू करोंगे, तो 4x plus 1 is equals to 0, this is your equation, I hope this is also clear, एरे विच भी कोई डाउट न 4a देकोल है, हुन एरे विच तिया आन रखन है, 4a देकोल है, और 4a मेरी कोल की देकोल है, 1 देकोल है, so इस question दे बिच तहादी length of latest rectum की नी होन वाली है, that is 1, clear है जी, next चल देया, next one, that is equation of latest rectum, equation of latest rectum की देकोल है, that is x is equals to a, x is equals to a रा मतलब है, x is equals to 1 by 4, means to say 4x minus 1 is equals to 0, this is the length of latest rectum, एक चीज अबसर्फ करो, directrix देकोईशन ते, length of latest rectum, sorry, equation of latest rectum है, जो कितने जादा इना है, विच फर्क नी होगा, symbol दा फर्क होगा, plus minus दा, अग्गे चाल देया, length of latest rectum कर्दम तो बात, tangent at vertex, tangent at vertex, tangent at vertex, x is equals to 0, और x is equals to 0, but अपने कोल अथे जड़ा, अपना x से आ एवी कह सकते हैं कि जेडी मेरी एथे tangent बनूगी, that will be 3 दे उपर बनन जा रही है, so that is x is equals to 3, जा तुसी एवी कह सकते हो, x minus 3 is equals to 0, x मिलकुल किना आगया, 3, तो दोनों ही तरिक्के ने जड़े बिलकुल सही ने, I hope एच चार पांच जेडियां भी गल्लाने तो हड़े, लेफ्ट हेंड़ कर लेता, नाल कंपेर करके ही आपा राइट हेंड़ सिखांगे, so this is your y-axis, this is your x-axis, y-axis हैंगे, x-axis हैंगे, और लेफ्ट हेंड़ पैराबोला बनुगा किदा, कुछ इस तरिक्के ना थोड़ा लेफ्ट हेंड़ पैराबोला बांजुगा, सब तर पहले लेफ्ट हेंड़ लेफ्ट हेंड़ पैराबोलार की हुंदिया, that is y-square-4ax, हुन मैं इते सारियां चे जा लिखरियां ते मैं उमीद कर दियां कि क्योंकि रिकोर्ड क्लास हेगी है, किते ना किते, ते तुछे सारे की करोंगे, नाल नाल फटा-फट अपने नोट बुक दे अधिन कानल पर लिखदे जाओंगे, कि इसदे अकसिस के डे केडे बांदे आया है, एदे वर्टेक्स केडे केडे बांदे आया है, एदे एक्वेशन ओफ डा-इरेक्टरिक्स की होएगी, और इसदे अगर आपा अगाल करिए, फोकस की होएगा, अफ्र यहांट आज तो टेंजेंट एट वर्टेक्स की हून वाल है, so tangent at vertex, हां जी, ता इनना सारियां चिज्जान दे हून आपने अपने अंसर देने या, फड़ा फड़ देने या नाले, ता सबतर पहली गलता आ जान दी है, अपने को ले x दी, क्योंकि, अपना y-axis दे कोडिंग ही बान रहे है so x दे विच भी क्लियर ने, क्या अपने को ली की होन गया, y is equals to 0 ही होएगा, मैं नाल कंपेर का रही है, नाल कंपेर करके तो हाड़े सामने, दूसरियां वैल्यूस भी लिख रही है, राइट हेंड़ दे या, ता कि थोड़ा या, अच्छे तरीके ना क्लियर हुंदा रहे this is our right-handed parabola, that is y is equals to 4ax, चलो, हुन अपने को ली एक्स दोना दे विच ही की सी गया, दोना दे विच ही अपने को ली एक्स सेमने, that is y is equals to 0, क्योंकि यह दोनों ही y दे अकारे ले रहे ने, चीक है, ताँ वर्टेक्स अपने को ली की आ जाना है, हुन वर्टेक्स देखए थे, जिते हे प्रोपरली कर्व ले रहे है, that is our vertex, मतलब दोना दा वर्टेक्स भी की है, 0, 0 ही है, और जा फिर जीडे पॉइंट दे उपर हे कर्व लेगा, वही अपने को ली की होईगा, वर्टेक्स होईगा, equation of directrix, हान जी, equation of directrix मैं तो हानू की दिस्या सी, के पहला फोकुस द होन बाले है, negative होन बाले है, बट जो दो अपर right-handed parabola बनाया है, उस case देवेच, जड़ा मेरा फोकुस सीगा, और मेल को पोजेटिव बानुरी आसी है, इस चीज़ नो practically सोच के अपने mind देवेच रखने है, रटाफिकेशन नी लगानी, जित्ते है अपने रटाफिकेशन ल है युद्ड फोकुस सीगाना है अपने युद्ट है, कुछ नी हुदा, मैं इमेज बनाओ कदेग गलत नी होगा, तो अपने मेल को फोकुस सीगाल कर लाएन यह, अगर बिल्कुल ही आपा right-handed अपने आपा देख के आया है, ऑथ ही मेरा focus positive, जित्स आपने है, और रीजन अ ठीक है हुड़ आपा गल कर लेने डिरेक्ट्रिक्स दी मैं ता हानू किया सी के बिल्कुल ही opposite side दे विचे डिरेक्ट्रिक्स बनेगी क्योंकि एवला distance तो एवला distance सेम है ता मेरेकोल की बाणगी सी डिरेक्ट्रिक्स दी equation x is equals to minus a बट ओही जिकर आपा left-handed parabola दी गल कर दिया है ता left-handed parabola दे विच की होएगा left-handed parabola दे विच होएगा जिनना distance एने इते कवर किता है बिल्कुल ओनने ही distance दे उपर एक बिल्कुल straight line होएगी और ओ line मेरेकोले किस point ते बनेगी a zero point दे उपर बनन जाएगी तो एनो आपा की बोल दिया है directrix बोल दिया है yes or no agree or not हुम जल्दी जल्दी बोल लो सारी के दे विच्छे जो left-handed parabola उसे विच्छे केडी equation होन वाली है directrix दी तुसे कोंगे ma'am x is equals to a और right-handed दे विच्छे कोंगे x is equals to minus a agree or not चलो जी अग्गे चाल दिया है length of latest rectum दे लेंth of latest rectum दे लेंth of latest rectum द equation of the latest rectum the question is equation of the latest rectum ता हुन आज हो सबतों पहला दा जो आपा already done किता हुया है right-handed parabola ता latest rectum की हुन है latest rectum हो लाइन है जो focus दे विच्छो पास कर दिया है और focus दे विच्छो पास कर दिया ता इसकेस दे विच्छे में कोली equation की आगी सी x is equals to a क्योंकि इस पॉइंट दियो पर ता अगर एहे left-handed parabola दे विच्छो focus दे विच्छो पास करेगी ता latest rectum दे equation that is automatically x is equals to minus a x is equals to minus a I hope it is very clear so अपने को ले equations लेख लेने है equation of latest rectum left-handed दे विच्छ होएगा x is equals to minus a और right-handed दे विच्छ होएगा x is equals to a tangent add the vertex tangent add the vertex मेर्कुल की बानरी सी यह थे तो सित्यते अनल देखो बिल्कुल एदे नाल एक पॉइंट ते टच कर दी होई tangent के डी सी आवली जित्ती equation की है x is equals to 0 तो हो ही अपने को लेफ्ट हैंड दे वेचे tangent add the vertex के डी बानरी है इस पॉइंट नों टच कर दी होई एक लाइन ता आ ही ह मेर्कुल की यह x is equals to 0 क्योंकि सारी यह values एदे उपर y दिया ने तो दोन्नों ही से एम ने that is x is equals to 0 x is equals to 0 तो काफी हाथ तक 1st, 2nd, 3rd and 4th जे तो सी 7 जाठ चीज़ां पाद रहे हों तो होदे वे चुछ चार चीज़ां तो आटमेटिकली ब्राबर ही ने अग्ये चाल दियां होना पाद डिस्कूस कर दियां upward parabola और downward parabola हां जी the third topic will be upward क्योंकि जो दो upward अच्छे तरिके ना सिख लेया तक downward दे विच कोई प्राबलम नहीं होएगी आए गरेंटी कर दिया में तो हन्नों ही यह मेर्कोल y axis है यह मेर्कोल x axis है तो इरे विच जेड़ पैराबोला बान रहे है वह आप बना आदे यह that is upward parabola हां जी यह मेरा parabola है this is known as upward parabola अपवर्ड पैराबोला दे वेच अब्येस है सब्तोर पहला तापा इसदी equation लिखांगे what will be the equation of the axis square that is 4 a y this is the equation जो दो तो हर्डेकोल x दियां दो वेल्यूस होन गियां और y दी इक वेल्य होईगी तो सब्तोर पहला आपा फाइंड करांगे इस दे एक्सिस उमीद कर दिया नाल नाल फड़ा फड़ा फड़ कमेंट सेक्शन दे विच मेरे तो मेरे बोलों तो पहला तो अड़े आंसर आजान ठीक है after that there is vertex after that there is focus फेर आपाने नानों दसने equation of directrix की हुंदी है उसतो बाद आपाने नानों दस देना है के दसो मेनू हुं जल्दी जल्दी के length of latest rectum की होईगी length of latest rectum और equation of latest rectum की होईगी and tangent at vertex the equation की होईगी चलो इस सारी यां गला पाइना ना डिसकस करनी है ने और मैं कोशिश करूँगी कि after that अपा downward दी भी गाल करिये पर फिल हाल मैं तो हड़ना लिक वारी upward दी ही गाल करनी है ठीक है आपवर पैरा बोला ताड आमने बने होया है इस दे वेच सब तो पहली गाला जान दी है एकसिस दी तो क्योंकि अपने कोल प्रीविएस दे वेच की हो रहा सी ये एकसिस दे गोरिंग बानर या सी ठीक है ताहुन में इक चीज ए थी नजर आ रही है कि मैं एना पका एकसिस ते कर्णि बphonरिंग बहार न तो सी स्रीच दाट में एकसि उकल स्ट जीरोस एकसिस नाग जोसी वर्या ठीके अग्याा जोजी वर्याग्स ला जया नड़ह ईडिख या आर्या ल है अपने ओरीजन तेहील आ turnout डिजिड जीरो तो इस वेच वेच वी गेगा जीरो जिरो ग्य y axis दे उपर है ओ इज़ेड़ा पॉइंट है और किदे उपर है y axis दे उपर है तुसे इसनों b नी लेना तुसे इसनों a लेना है तुसे इसनों a लेलो ओ कोई प्रॉब्लम नहीं है बस confused नहीं होना ठीक है तो एथे ज़ेड़ा फोकुस होएगा दैड विल बी 0 a the equation of the directrix इस फोकुस दे बिलकुल opposite एक बिलकुल same distance दे उपर लाइन है उसनों अपा की बोल देया डियरेक्ट्रिक्स बोल देया और इस दी ज़ेड़ेक्वेशन है यह जड़ा पॉइंट है ओ मिल्कुल की होएगा इक्वेशन ओफ लेटल गन्हा है चीक है ओर फोकुस दे विछो पास कर दहे चीक है और फोकुस दे विछो पास करन वाला एस ती ज़ेड़ेक्वेशन है ना जेड़ा थे एक्वेशन फडी यह त्फोर्यलड़ा Award ध डियरेक्वेशन होशला है और अकिन्नी ची़ ले vertex ते उपर बानरी है, but एदे विच सारियां दियां, सारियां y दियां values 0 ने, that is why the equation of this line is y is equals to 0, so एदे विच की हुएगा y is equals to 0, agree or not, सबनो है समझ आगया, clear हुन थोड़ा जा अग्ये बाद दियां, downward parabola दि गल कर दियां, यह मेरी x-axis है, यह मेरी y-axis है, हाँ जी, सो इसते विच गल करन लग गयां जी, downward parabola दि, यह बान गया मेरा downward parabola था, I thought basic चिजन सबनों के लिए ने, equation सबनों पता है, हुन x दि जेकर गल करिये था, इस दि axis भी की होन वाल है, that is x is equals to 0, और vertex भी की होन वाल है, that will be 0 and 0, अगे आजान देजी, focus, ता focus एथे की होएगा, जल्दी जल्दी आंसर कर दिया हो सारे, कि एथे मिल्कुल जड़ा focus होन वाला है, that is 0 minus a, क्योंकि negative दे विच बान रहे हैं, this is the negative, negative of y-axis, ठीक है, so एथे मिल्कुल जड़ा focus है, that is 0 minus a, equation of directrix की हो जान दी है, बिल्कुल opposite direction दे विच, बिल्कुल opposite direction दे विच, same distance दे बनी होई line, that is our equation of directrix, मतलब, sorry, 0 a, हां जी, मतलब मिल्कुल जड़ा की आएगा, y is equals to a, length of latest rectum, 4 a, एरे विच ता सोचना ही नी हैगा, कुछ, उस्तो बाद आजान दे है, equation of latest rectum, equation of latest rectum दा की मतलब हो जान दे, all length jd की, focus दे विच, पास कर दी है, focus दे विच, पास करन वाली है, y is equals to minus a, I hope this is very easy, or clear for you, के दे मिल्कुल की आजान दे, y is equals to minus a, tangent right vertex की होन वाली है, y is equals to 0, ता इस चारां दा टेबल इक कठा बनाओ, हुन मेरे तो homework भी सुनो की है, आज लिए आप आइन नहीं कर दे है, ते मेरे तो homework भी लेलो हुन, चारां नू इक कठा करके, अपने आप डाइग्राम्स बनांके, अपने आप वेल्यूज लिखो सारी है, और इक अच्छा जा सोना जा टेबल बनाओ, ते सारे जाने उसनों ग्रुप दे वेच शियर करो, एता हडा हूंवर्क है, चीक है, और करना सबने है, आप नहीं करना के चोलो जी, फियर कार लांगे, नहीं, जुरूरी है, वीजन मस्ट है, ता ग्रुप दे वेच सारे शिय करो, और जिनना ने हो गया, टेबल बनाके, शियर करता, कमेंट सेक्षिन ने वीच, डन जरूर लिखियो, ठीक है, जी, क्लेर है, ता आज आप नहीं कर दिया है, चारो टेबल नो अच्छे तरीके ना समझ लो, डाउट किते भी किसे दाभी है ता कमेंट सेक्षिन ने कोशिच रहेगे कि रेगुलर थार्डनल मैं क्लासे शेयर कर दी रहा और सेटिंग देविच थोड़ अबर टाइम लग जांद है, ओ मैं मान दी है, ठीक है, चलो, और शेयर कर दियो, जादा तो जादा शेयर करने, बहुत जल्दी अपा 10K होन वाले हां, बहुत ही जल्दी बहुत थोड़ा जा सफर रहे गया, अथे तक पोंचन दे लिए, उमीद है तुछे सारे साथ लोंगे, कॉपडेट करोंगे, थैंक्स पो वचिंग, एंड एमसी क्यूस्दी क्लास भी अज तोड़ना शेयर करतेंगे, टेक केर,